टेररिस्ट कह गए और उसके बाद राहुल गांधी उनसे मिलते हैं और मिलने के बाद मीडिया से कहते हैं कि नफरत की बाजार में मोहब्बत की दुकान।
देखिए, ये तो बहुत स्पष्ट हो गया है कि राहुल गांधी जी मोहब्बत के दुकान में नफरत बेचने का काम कर रहे हैं। और अभी प्रियंका जी आई थी, राहुल जी आने वाले हैं। आज कैसे कैसी घटनाएं छत्तीसगढ़ में हो रही है। कबीरधाम की घटना, कैसे भगवा ध्वज का अपमान होने के बाद कवर्धा में जो हालात बने, कर्फ्यू लगा, जो दृश्य कवर्धा के लोगों ने, पूरे छत्तीसगढ़ के लोगों ने देखा, ऐसा दृश्य कभी नहीं देखा। बीरनपुर की जो सामूहिक नरसंहार की घटना, मॉब लिंचिंग की घटना, एक निर्दोष युवक भुवनेश्वर साहू की जिस निर्ममता से हत्या हुई, अभी अभी कुर्सी पार भिलाई में जो मलकीत सिंह की हत्या हुई, ये बताता है कि प्रदेश में कानून व्यवस्था के हालात क्या है, कैसे तुष्टीकरण कर रही है, कैसे आज आतताई किस प्रकार से अपराध कर रहे हैं खुलेआम, खौफ नहीं है उन्हें कानून का। भूपेश बघेल की सरकार कानून व्यवस्था पर नियंत्रण नहीं कर पा रही। राजधानी में एडिशनल एसपी के पार्किंग स्थल पर जो सामूहिक बलात्कार की घटना, कहां जा रहा है प्रदेश? राजधानी में बेटियां सुरक्षित नहीं है, तो आप कल्पना कर सकते हैं कि पूरे प्रदेश में बेटियों को सुरक्षा देने में राज्य सरकार नाकाम रही है, अपराधियों पर नकेल कसने में ये सरकार नाकाम रही है। किस प्रकार से पूरे प्रदेश में खुलेआम धर्मांतरण हो रहा है, लव जिहाद की घटनाएं हो रही है। ये छत्तीसगढ़ को भूपेश बघेल की सरकार बर्बाद करने की ओर ले जा रही है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी किसी भी कीमत पर सरकार के साथ प्रदेश की शांति व्यवस्था पे खलन होने नहीं देंगे, पूरी ताकत से लड़ाई लड़ेंगे।
For more news updates, do subscribe, like, share and comment. Clipper28.